Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो हम लोग स्टार्ट करते हैं gastro intestinaldisorder जो हमारा चैप्टर चल रहा था उसका नेक्स्ट लेक्चर, जहां हम लोग पढ़ने वाले हैं alcoholic liver disease, यानी कि अल्कोहल पीने की वजह से, शराब पीने की वजह से क्या-क्या दिक्कतें आती हैं, और उसमें हम लोग खास फोकस कर रहे हैं लिवर। ऑब्वियसली बात है, बहुत ज्यादा अल्कोहल पीने से लिवर में ही दिक्कत आती है, ठीक है। तो देखो जरा यहां पर क्या है हमारे पास, any pathological condition of liver as a result of chronic, chronic मतलब जब बहुत लंबे समय से आप शराब पी रहे हैं, एंड एक्सेसिव अल्कोहल, बहुत ज्यादा पी रहे हैं, ठीक है, यानी कि बहुत लंबे समय से पी रहे हैं लेकिन बहुत थोड़ी पीते हैं तो फर्क नहीं पड़ रहा बहुत ज्यादा, लेकिन बहुत लंबे समय से पी रहे हैं, बहुत ज्यादा पी रहे हैं, ठीक है, कंजप्शन कर रहे हैं उसका, leading to a spectrum of condition, जिसकी वजह से कई सारी एक स्पेक्ट्रम, एक लाइन है पूरा, एक काफी ज्यादा, एक कहते हैं हम लोग वाइड एरिया है, स्पेक्ट्रम ऑफ कंडीशन क्रिएट होती है जो कि रेंज करती है कंडीशन रेंजिंग फ्रॉम एसिम्टोमेटिक, जो कि स्टार्ट होती है एसिम्टोमेटिक कंडीशन, ऐसी भी हो सकती है कि बीमारी हो रही है, सिम्टम कोई नहीं आ रहा, कौन सा, फैटी लिवर, लिवर फैटी हो जाता है, दिक्कत नहीं मालूम पड़ती कोई भी, टू अल्कोहलिक हेपेटाइटिस, यानी कि एसिम्टोमेटिक से लेकर के सिम्टोमेटिक अल्कोहलिक हेपेटाइटिस हो सकता है, जो कि end stage of liver failure होती है, with jaundice, coagulopathy and encephalopathy, ठीक है ना। कोगुलोपैथी क्या होता है अपना, जो ब्लड क्लॉटिंग को लेकर के प्रॉब्लम आता है, ठीक है, और ये हमारा जो हमारा इंसेफेलोपैथी, ब्रेन में जो ब्लड का क्लॉटिंग का इश्यू रहता है, ठीक है। तो जॉन्डिस, कोगुलोपैथी और इंसेफेलोपैथी ये हमारे लास्ट स्टेज में आ रहा है, यानी कि स्टार्टिंग होती है एसिम्टोमेटिक से लेकर के लास्ट स्टेज, कई सारी दिक्कतें आती हैं, लिवर की सारी प्रॉब्लम्स हैं, ठीक है। तो अब अगर हम एएलडी के स्पेक्ट्रम की बात करें तो शुरुआत होती है फैटी लिवर से, फिर अल्कोहलिक हेपेटाइटिस और लास्ट में लिवर सिरोसिस। सिरोसिस का मतलब क्या होता है, एक तरह से हम यूं समझ सकते हैं कि लिवर के अंदर से एक तरह से लिक्विड का निकलना शुरू हो जाता है, जो कि एक तरह से हम कह सकते हैं कि लिवर रो रहा है, ठीक है, एक लिक्विड निकलना शुरू होता है, यानी कि उसके सेल्स वगैरह मर रहे हैं, डैमेज होना स्टार्ट हो चुका है पूरी तरीके से, ठीक है, स्टार्ट हो चुका नहीं है, मतलब अंत आ रहा है उसका। एटियोलॉजी की बात करें तो quantity and duration of alcohol intake, आप कितनी क्वांटिटी लेते हैं, कितने समय से ले रहे हैं, ठीक है, are the most important risk factor. सबसे बड़ा रीजन तो यही है और यही रिस्क फैक्टर है, सबसे बड़ा रिस्क फैक्टर मतलब जिसकी वजह से होगा, involve in the development of ALD, ठीक है ना। आप कितना अल्कोहल पी रहे हैं और कितनी मात्रा में पी रहे हैं वो उसके ऊपर डिपेंड करेगा। Women exhibit increased susceptibility to ALD at amount of more than 20 gram per day, यानी कि वुमेन्स अगर अल्कोहल पीती है 20 ग्राम पर डे ज्यादा तो उनके अंदर होने की संभावना ज्यादा है। अब क्वांटिटी की बात कर लें, मैन अगर 40 से 80 ग्राम पर डे पी रहे हैं, ठीक है, तो फैटी लिवर हो जाएगा। अगर 160 ग्राम पर डे पी रहे हैं तो 10 से 20 साल के अंदर हेपेटाइटिस या सिरोसिस हो जाएगी। Only 50% of alcoholics develop alcoholic liver disease, ठीक है ना, 50% 15% के अंदर ही होता है। कुछ लोग कहते हैं यार वो तो पीता रहता है, उसे कुछ नहीं हुआ, मुझे हो गया, ठीक है, तो ऐसा नहीं है। तो अब वो 15% कौन होंगे बेचारे, तो वो बैड लक है, तो कोशिश करें ये काम ना करें, यानी कि आप शौक रखते हैं तो थोड़ा सा कम करें, बल्कि ना करें तो ज्यादा अच्छा है।
अब पैथोजेनेसिस देख लें जरा इसकी, ठीक है, क्या देख लें हम लोग इसकी पैथोजेनेसिस। हम्म, ओके, तो पैथोजेनेसिस की अगर हम बात करें तो देखो क्या हो रहा है, ध्यान से देखना। अच्छा, पैथोजेनेसिस में मैं एक बताऊंगा, कोई भी एक लाइन पकड़ लेना, तीन तरीके से होगा। स्टार्टिंग का यहां तक कॉमन है, यानी कि हमने अल्कोहल पिया, अल्कोहल इथेनॉल कंजप्शन हुआ, ethanol is primarily metabolised in the liver, liver के अंदर मेटाबोलाइज हुई, तोड़ने का काम कौन करता है, लिवर करता है, by enzyme alcohol dehydrogenase and CYP cytochrome P two E one, ये दो एंजाइम है जो अल्कोहल को मेटाबोलाइज करेंगे, तोड़ेंगे। अब जब अल्कोहल टूटता है तो एडीएच है ना, अल्कोहल डिहाइड्रोजन एडीएच कन्वर्ट इथेनॉल को एसिटल्डिहाइड और एनएडीएच, वो एसिटल्डिहाइड और एनएडीएच में कन्वर्ट कर देता है और सीवाईपी एसिटल्डिहाइड में कन्वर्ट करता है। बात समझ में आई? अब ये दोनों मिलकर के एसिटल्डिहाइड एनएडीएच और इधर से एसिटल्डिहाइड, यानी कि दो चीजें हो गई, ये दोनों मिलकर के क्या कर रहे हैं, एक्सेसिव अल्कोहल कंज्यूम होगा, the liver can not process ethanol and its metabolite quickly enough, ठीक है ना, बहुत ज्यादा पियोगे तो ये तुरंत उसको कन्वर्ट नहीं कर पाएगा और एंड इट्स मेटाबोलाइट जो है वो तुरंत उसमें ब्रेक नहीं होगा, जिसकी वजह से क्या होगा, ethanol acetaldehyde and NADH accumulate, जो ये इसके मेटाबोलाइट बने हैं वो तुरंत वहां से क्या होंगे, साफ नहीं होंगे, ये धीरे धीरे उसके अंदर इकट्ठे हो जाएंगे in the liver and may enter the blood stream. और एसिटल्डिहाइड एनएडीएच ये क्या करेगा ब्लड स्ट्रीम में, और इथेनॉल, यानी कि जो बहुत ज्यादा एसिटल्डिहाइड बन गया, बहुत ज्यादा एनएडीएच बन गया और अब इथेनॉल आगे टूट नहीं पा रहा है, तो वो बचा हुआ इथेनॉल भी, ये सब तीनों मिलकर कहां एंटर कर जाएंगे, हमारे ब्लड में एंटर कर जाएंगे। अब acetaldehyde is highly reactive and unstable molecule that can damage protein, enzyme and DNA. तो सबसे ज्यादा जो एसिटल्डिहाइड रिएक्टिव होता है ये क्या करेगा, हमारा प्रोटीन, एंजाइम और डीएनए को डैमेज करेगा। यहां से अब तुम लोग तीन कहानियां बनती हैं, तीनों में से कोई एक कहानी चूज कर सकते हो, ठीक है, तीनों में से कोई एक चूज कर लोगे। सबसे सिंपल ये है, यहां से यहां आ जाए, यानी कि तुम चाहो तो पहले स्टेप में इसको छोड़ दो, इसको भी हटा दो, इसको भी हटा दो, ये वाले को उठा करके यहां सामने ले आओ, ठीक है। Acetaldehyde up regulate the production of enzyme required for fatty acid synthesis. जो फैटी एसिड के सिंथेसिस यानी फैट को बनाने के लिए जो एंजाइम्स होते हैं उनको अप रेगुलेट करेगा एसिटल्डिहाइड, बढ़ा देगा। इससे क्या हो जाएगा, ऑब्वियसली बात है फैटी एसिड हमारी बॉडी में बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा बहुत ज्यादा। Increasing building block, catalyst and direct stimulating factor like, uh, वो क्या करेंगे, liver cells increase fat production, यानी कि ओवरऑल कहना क्या चाह रहा है, बिल्डिंग ब्लॉक जो फैटी एसिड्स हैं ये बढ़ेंगे, कैटलिस्ट होगा और फास्ट होंगे, एंड डायरेक्ट स्टिमुलेटिंग फैक्टर, ये सब मिलकर के लिवर सेल्स के अंदर फैट का प्रोडक्शन, या अल्टीमेटली ये सब लाइन हटा देना, सीधा लिखना लिवर सेल्स के अंदर फैट प्रोडक्शन इंक्रीज कर जाएगा, ठीक है, लिवर सेल्स के अंदर फैट प्रोडक्शन इंक्रीज कर जाएगा। Increase lipogenesis in the liver, triglyceride production, और साथ साथ में क्या हुआ फिर ट्राइग्लिसराइड प्रोडक्शन हो जाएगा, बहुत ज्यादा बढ़ेगा, triglyceride accumulate in the liver cells. Finally ये ट्राइग्लिसराइड फैट्स जो होंगे लिवर सेल के अंदर इकट्ठे हो जाएंगे और फैटी लिवर, और फिर उसके बाद और दिक्कतें आना स्टार्ट हो जाती हैं, ठीक है। या तो इस लाइन को याद कर लो, ये सब हटा दो, ठीक है, सिंपल बना रहा हूं मैं। ये थोड़ा सा इधर बीच में टफ है, इसको छोड़ देना ज्यादा, क्योंकि वरना बहुत ज्यादा डिफिकल्ट हो जाएगा। ये भी एक थोड़ा सा आसान है। एनएडीएच क्या करता है, एसिटल्डिहाइड ने क्या किया, अब एनएडीएच कर लो। NADH ratio NAD plus ratio in hepatic cell a high energy state marker in the cell. इसका जो रेशो है एनएडीएच और एनएडी प्लस, ये एनर्जी स्टेट को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। When a cell is in high energy state, अगर ये रेशो इंक्रीज कर गया, NADH ratio NAD plus increase मतलब बढ़ गया अगर, यानी कि एनएडीएच की मात्रा बढ़ गई, एनएडी प्लस की कम हो गई, इसका मतलब कोई सेल हाई एनर्जी स्टेट में है। हाई एनर्जी मतलब एनर्जी आ गई काफी। तो जब एनर्जी स्टेट में metabolic process that provide energies are inhibited, अब उसके बाद बहुत सारी एनर्जी है, तो जो एनर्जी देने वाली प्रोसेस है वो ठप पड़ जाएंगी, यानी कि फैट को टूट करके एनर्जी देनी थी, अब वो फैट नहीं टूटेगा, यानी कि फैट हमारा इकट्ठा होना शुरू हो जाएगा। डिक्रीज बीटा ऑक्सीडेशन यानी कि breakdown of triglycerides in the liver, और ये जाकर के फाइनली क्या हो जाएगा, इकट्ठा हो जाएगा हमारे लिवर सेल्स में। ये छोड़ देना बीच में, ये बहुत ज्यादा हाई फाई हो जाएगा, ये पार्ट है ना, इतना पार्ट ये बीच में से निकाल देना, ये हटा देना, ठीक है ना। अब एसिटल्डिहाइड और एनएडीएच मिल करके तुमको क्या कर रहे हैं, तो यहाँ पे पैथोजेनेसिस तुम्हारे लिए क्या हो जाएगी, आसान हो जाएगी, यहां से तुम्हारा बहुत ज्यादा टफ हो जाएगा ये, इसको हटा देना। क्लियर है बातें, ठीक है। तो दो इस तरह दिखा दोगे फाइनली किस तरह से हमारे लिवर में क्या है, फैट का डिपोजिशन हो रहा है, और आगे जाकर के उसी टाइप से प्रॉब्लम्स बढ़ जाएंगी। आगे आते हैं नाउ क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन, क्या क्या चीजें समस्याएं हो जाएंगी जब फैट, बहुत ज्यादा फैट इकट्ठा हो जाएगा लिवर के अंदर। Symptoms of sign of intoxication, intoxication है ना, लिवर जो हमारा इंटॉक्सिकेटेड हो जाएगा, यानी कि उसके अंदर पॉइजनस एक तरह से कह लो टॉक्सिन इकट्ठे हो गए ना, ये जो एसिटल्डिहाइड और एनएडीएच थे वो टॉक्सिन एक तरह से टॉक्सिन है, जहर है उसके लिए, लिवर के लिए। Symptoms of signs of withdrawal, withdrawal मतलब कि आप जब लीवर को छोड़ते हो तो उस समय जो आपको सिम्टम्स दिखाई पड़ते हैं, हाथ पैर कांपना या कुछ और चीजें, वो आपको दिखने लगेंगे। हेपेटोमेगली, लीवर का साइज बढ़ जाएगा, जॉन्डिस हो जाएगा, ठीक है। Features of chronic liver disease, ठीक है, क्रोनिक लिवर डिजीज, स्पाइडर्स, डायप्यूट्रन्स और कॉन्ट्रैक्चर्स, ठीक है ना, मतलब इसको छोड़ देना, यहां पर डिजीज को छोड़ दो, केवल यहां पे लिखो क्रोनिक लिवर डिजीज, जो लीवर की बीमारियां हैं वो आपको क्या रहेगा, उसको याद करने की जरूरत नहीं उतना, ठीक है ना, चीजें आसान हो जाएंगी। Features of chronic liver disease, जो क्रोनिक लिवर डिजीज के फीचर्स होते हैं वो फीचर्स ही हैं एक तरह से, वो आपको दिखने स्टार्ट हो जाएंगे, मत लिखो उनको। एक्स्ट्रा हेपेटिक मैनिफेस्टेशन, लिवर के अलावा क्या होगा, पैंक्रियाटाइटिस, पैंक्रियास के अंदर इंफेक्शन हो जाएगा। न्यूरोलॉजिकल डिजीज, बहुत ज्यादा दारू पीने से आपके नर्व्स वगैरह में या हाथ पैरों में झंझनाहट वगैरह भी स्टार्ट हो जाती है।
बुखार आएगा, ल्यूकोसाइटोसिस, ल्यूकेमॉइड रिएक्शन जो होगा, और हीमोलाइसिस जिसे हम जीव सिंड्रोम भी कहते हैं, यानी कि हमारा ब्रेकडाउन होगा आरबीसी का, वो भी कहीं ना कहीं स्टार्ट हो सकता है। तो ये सब कहीं ना कहीं जो क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन है बताते हैं कि आपके लीवर में प्रॉब्लम आ गई है। नॉन फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट आपको पता ही है, अल्कोहल छोड़ दो तो अल्कोहल छोड़ देंगे। Most important treatment of all, abstinence मतलब मना करना है। Effective in preventing progression of disease, alcohol withdrawal syndrome and Wernicke's encephalopathy need parallel treatment too, ठीक है ना। जो विड्रॉल सिम्टम्स आएंगे, मान लो बहुत दारू पीते थे, अचानक छोड़ोगे तो कप कपी लगना, बीपी बढ़ना, कम ज्यादा होना, खुजली वगैरह, इस तरह के तमाम सिम्टम्स देखने को मिल सकते हैं, तो उसका भी साथ साथ में ट्रीटमेंट चलता है, ठीक है। तो अल्कोहल हटना है, न्यूट्रिशन सपोर्ट, हमें न्यूट्रिशन लेना स्टार्ट करना, अच्छा अच्छा protein supplement, vitamin A, folate, vitamin B six, thiamine, तो अच्छा अच्छा न्यूट्रिशन खाना स्टार्ट करेंगे, अल्कोहल को त्यागेंगे। इस तरीके से नॉन फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट है। फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट में सबसे ज्यादा कॉर्टिकोस्टेरॉइड का इस्तेमाल किया जाता है। Have been found to be beneficial in patient with severe alcoholic hepatitis, जिनके अंदर बहुत सीवियर अल्कोहलिक हेपेटाइटिस है, क्योंकि देखो लिवर कहीं ना कहीं डैमेज हो चुका है, तो उनमें एंटीबायोटिक्स अगर बहुत हैवी हैवी दे दोगे तो लिवर तो वैसे ही डैमेज है, दिक्कत हो जाएगी, है ना। पढ़ा ना फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म लिवर करता है तो वहां दिक्कत आएगी, इसीलिए हैवी अगर लिवर की प्रॉब्लम है तो हैवी एंटीबायोटिक्स नहीं दी जाती है, बचते हैं उससे। Should not be given to patient with active GI bleeding, अगर किसी को गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ब्लीडिंग भी साथ में हो रही है, जीआई गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल, तो ये नहीं देंगे। या सेप्सिस हो गया, इंफेक्शन हो गया, या रीनल फेलियर है साथ साथ में, या पेंक्रियाटाइटिस भी है, तो हम लोग कोशिश करेंगे कि कॉर्टिकोस्टेरॉइड हम लोग ना दें, केवल लीवर की दिक्कत है तो, तो दे देंगे। पेंटॉक्सीफाइलिन, ठीक है ना, एंटी टीएनएफ एक्शन होता है इसका। अब टीएनएफ क्या होता है? ट्यूमर नेक्रोटिक फैक्टर जो होता है, जो सेल्स को डैमेज करते हैं। Reduce incidence of hepatorenal failure, liver और रीनल फेलियर को रिड्यूस करते हैं। Given in severe alcoholic hepatitis in whom corticosteroids can not be given, तब दिया जाता है जब हम लोग उसमें कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स नहीं दे सकते हैं। क्लियर है बातें? तो ये हमारे पास क्या आ गया, फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट। और ये लेक्चर भी हमारा खत्म हो जाता है ना। छोटे छोटे लेक्चर, मजेदार से लेक्चर है, दिमाग में सेट करते जाओ, लिख तो फिर अपने आप से लोगे ही। और जो मैंने आ, उसकी पैथोजेनेसिस की टेबल बनाई थी उसको और सिंपल कर लेना, एक एक लाइन में जो एक्स्ट्रा चीज लगे उन्हें हटाते जाना, केवल एक एक लाइन में उसे लिख करके और सिंपल बना सकते हो, ठीक है ना। रिवीजन के टाइम में जब हम लोग बाद में डाउट्स वगैरह लेंगे, जो बहुत ज्यादा चीजें टफ होंगी उसको और सिंपल सिंपल बनाने की हम लोग क्या करेंगे, कोशिश करेंगे। ओके, तो करना क्या है तुमको पता ही है बहुत अच्छे से। नोट्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में रहेगा, कोई प्रॉब्लम है उसके बाद भी पढ़ाई को लेकर के या कुछ चीजें और तरह की प्रॉब्लम आ रही हैं तो मुझे कॉल कर लें, यहाँ से मैं कुछ हेल्प कर पाऊंगा तो आपकी हेल्प कर दूंगा। बाद बाकी ये अपना ऐप है जहाँ पर फुल्ली फर्निश्ड है हर एक चीज, नोट्स, लेक्चर है ना, question answer, multiple choice question, मतलब आप, आपको इवन मेरी भी जरूरत नहीं पड़ने वाली। ऐप ले लिया है तो लेक्चर देखो, नोट्स देखो, उसके बाद सब्जेक्टिव क्वेश्चन करो, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन लगाओ, खत्म चैप्टर, फर्स्ट क्लास तैयारी, ठीक है ना। तो पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो, ऑल द बेस्ट।